ये बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से। चुनाव से ठीक पहले योगी सरकार ने गन्ना किसानों को तोहफा दिया है। गन्ने का समर्थन मूल्य 325 रुपए प्रति क्विंटल से बढ़ाकर 350 रुपए प्रति क्विंटल कर दिया गया है। लखनऊ में किसान सम्मेलन में योगी ने किसानों के लिए कई ऐलान किए। उन्होंने कहा कि किसानों के बिजली बिल का ब्याज माफ होगा। योगी ने भरोसा दिलाया कि किसानों का शोषण बिल्कुल नहीं होने दिया जाएगा। योगी ने राज्य में रिकॉर्ड गेहूं खरीद का भी ब्यौरा किसान सम्मेलन में किसानों के सामने रखा। रणवीर जुड़ गए हमारे साथ इस बीच। रणवीर, लगातार जिस तरह की स्थिति उत्तर प्रदेश में बनी हुई थी और ये जो तमाम फैसले अभी yogi adityanath की तरफ से लिए गए जिसका उन्होंने ऐलान किया, ये क्या गेम चेंजर साबित हो सकते हैं और क्या कुछ पूरी बात रही?
देखिए, बिल्कुल गेम चेंजर साबित हो सकते हैं, क्योंकि यूपी में अगले 4-5 महीने में चुनाव होने हैं और इस चुनाव से पहले जिस तरीके से किसान आंदोलन हो रहा है उसमें किसानों की नाराजगी को दूर करने के लिए मुख्यमंत्री ने गन्ना के जो मूल्य हैं उसको बढ़ाने की घोषणा की है। गन्ना चूंकि एमएसपी के तहत नहीं, एसएपी के तहत आता है, यानी स्टेट अश्योर्ड प्राइस, और उसको बढ़ा के 25 रुपया किया गया है। ग्रेड ए गन्ना जो होगा, जिसका अभी एसएपी 325 रुपए थे, वो अब 350 रुपए हो जाएंगे और जो ग्रेड बी गन्ना है वो 315 रुपए प्रति क्विंटल के दर से खरीदा जाता था, उसको सरकार अब 340 रुपए प्रति क्विंटल के दर से खरीदेगी। ऐसे में जो बड़े गन्ना किसान हैं और छोटे गन्ना किसान हैं जो सरकार को अपना गन्ना बेचते हैं चीनी मिलों के लिए, उनके लिए ये बड़ा फैसला है। और मुख्यमंत्री ने जिस तरीके से, जिस टाइमिंग के साथ ये घोषणा की है, क्योंकि लगातार कल भारत बंद को लेकर के घोषणा किया है किसान आंदोलन करने वालों ने, और उसके अलावा जो यूपी में भाव बढ़ाने की कोशिश हो रही थी किसान नेताओं की, उसके तहत मुख्यमंत्री की ये घोषणा कहीं ना कहीं चुनाव में असर डालेगी और ये एक सरकार के पास एक बड़ा मुद्दा होगा जो किसानों के बीच जाकर ये बताने का कि हमने रेट बढ़ाया है और सरकार चाहती है कि किसानों की जो आमदनी है वो बढ़े।
जी
जी।
ठीक है, बहुत धन्यवाद रणवीर आपका इस पूरी जानकारी के लिए। रणवीर हमारे सहयोगी पूरी जानकारी दे रहे थे। और देखिए, किसान सम्मेलन में yogi adityanath ने पूरी बात क्या कही है, एक बार आपको वो भी सुनवा देते हैं।
भाइयों बहनों, राज्य में अब तक जिस गन्ने का 325 प्रति क्विंटल दाम मिलता था, उस गन्ने का हम 350 रुपए गन्ना किसानों को भुगतान करेंगे। सरकार ने तय किया है कि भाइयों बहनों, सामान्य गन्ने का जो 315 रुपए अब तक दाम था, उसमें भी 25 रुपए की वृद्धि होगी, वह 340 रुपए का भुगतान उसमें भी होगा।
ABP news आपको रखे आगे।